यस, आज हम लोग लास्ट पार्ट देखेंगे, ठीक है। अब अब हम लोग ने कल देखा था कि जो भी फैक्ट्स गिवन है उससे हम प्रेडिकेट लॉजिक में, सो ये मेरा प्रेडिकेट लॉजिक था। सो प्रेडिकेट लॉजिक में जब मैंने कन्वर्ट किया, ठीक है, उसके बाद फिर मुझे कुछ उसमें चीज़ें जो रहती है रिमूव करनी रहती है, जैसे कि implication sign for all there exist. So ये सारे चीज़ें मैंने रिमूव कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद मैंने <clears throat> रिमूव करने के बाद मुझे जो आउटपुट मिला इसे हम क्या बोलते हैं, क्लॉज फॉर्म बोलते हैं, ठीक है। सो ये क्लॉज फॉर्म हम लोग कल ये इतना यहाँ तक देख चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे कि अगर हमको अब कोई क्वेश्चन गिवन है, ठीक है, सो ये इन्फॉर्मेशन मेरे पास आ, मेरे नॉलेज बेस में या मेरे प्रोग्राम में फीड है, और अब इस इंफॉर्मेशन को यूज़ करके क्या मैं कोई चीज़ का कंक्लूजन या कोई चीज़ मैं अगर इससे क्वेरी करूँगी तो मुझे कैसे इसमें से आंसर मिलेगा by using the resolution method, ठीक है। सो सपोज़ मुझे क्वेश्चन गिवन है, सपोज़ क्वेश्चन है कि हु दैट इज़ एक सेकेंड, यस क्वेश्चन है prove that Marcus hated Caesar, ठीक है। तो हमें एक स्टेटमेंट uh, दिया हुआ है और मुझे पता करना है क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है, ठीक है। सो, मेरे पास जो स्टेटमेंट है तो स्टेटमेंट देखो मुझे यहाँ पे, ठीक है। सो जो स्टेटमेंट मुझे यहाँ पे प्रूव करना है वो क्या है मेरा, प्रूफ, ठीक है। प्रूफ क्या करना है, whether Marcus hated Caesar. So ये गिवन इन्फॉर्मेशन से मुझे इसको क्या करना है, प्रूव करना है, ठीक है ना। इसको प्रूव करने के लिए सबसे पहले अगेन देखिए ये फैक्ट के फॉर्म में है, तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, प्रेडिकेट लॉजिक के फॉर्म में करना पड़ेगा। तो अब मैं इसको प्रेडिकेट लॉजिक के फॉर्म में करूँगी। सो प्रेडिकेट लॉजिक के फॉर्म में अगर इसको करूँगी तो देखो यहाँ पे अब अगर आप गिवन यहाँ पे जो आपके पास लॉजिक है यहाँ पे, इसमें देखो हेटेड, ठीक है। तो हेटेड के लिए मैंने क्या टर्म यूज़ किया, H A T E D. तो यहाँ पे भी मैं क्या यूज़ करूँगी, हेटेड के लिए H A T E D, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो अब मैं जो टर्म यूज़ करूँगी हेटेड, यस, कौन हेट करता है, मार्कुस। तो पहले क्या आ जाएगा, मार्कुस। किसको हेट करता है, सीजर। तो नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या आ जाएगा आपका, Caesar. So Marcus hated Caesar. So मुझे ये प्रूफ करना है कि ये स्टेटमेंट मेरा ट्रू है कि ये स्टेटमेंट मेरा क्या है, फॉल्स है, based on the given information, ठीक है ना। अब इसको प्रूफ करने के लिए अब हम नेक्स्ट इसके बाद देखेंगे। अब इसके बाद हम क्या बनाएंगे, रेजोल्यूशन ग्राफ बनाएंगे। यस, तो अब हम ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले तो जो हमारे पास हमको प्रूफ करना है उसको मैं लिखूंगी, ठीक है। तो प्रूफ क्या करना है, हेटेड, हेटेड कौन, मार्कुस, किसको, सीजर को, ये प्रूफ करना है, ठीक है।
अब देखो आ, ये जो रेजोल्यूशन है इसमें बोला गया है जो भी चीज़ हमें स्टेटमेंट प्रूव करना रहता है उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वो स्टेटमेंट का नेगेशन लेना पड़ेगा। तो इस स्टेटमेंट का नेगेशन क्या हो जाएगा, Marcus did not hated what Caesar. तो इसका जस्ट नेगेशन, ठीक है, इसी को बोलते हैं प्रूविंग बाय रेफ्यूटेशन। रेफ्यूटेशन यही होता है कि जो भी आपको प्रूव करना है उसका क्या लेना है, आपको नेगेशन लेना है। तो इसका not hated के लिए अब यहाँ पे लिखूंगी not hated Marcus Caesar, Caesar. तो इसको लेके अब हमको क्या करना है, स्टार्ट करना है, ठीक है। तो ना सबसे पहले ये मेरा प्रूफ वाला स्टेटमेंट है। अब इसको अब मैं क्या करूँगी, मेरे पास जो क्लॉज है उसमें से मैं ढूंढूंगी हेटेड, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है यहाँ पे क्या है, not hated लिखा है, तो मुझे ऐसा वाला क्लॉज ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे हेटेड जो है विदाउट not होगा तभी कैंसिल होगा। जैसे कि ए और not a क्या होता है, कैंसिल होता है। कभी भी दो स्टेटमेंट देखो कैंसिल कब होगा, अगर गिवन स्टेटमेंट आपके पास एक ए है और अगर एक कोई स्टेटमेंट है not a, और इन दोनों को जब आप कंबाइन करोगे तो इसका आउटपुट क्या मिलेगा आपको, नील। तो ऐसे दो हम हमें क्या करना है, ऑब्टेन करना है नील। क्योंकि कल ही के क्लास में मैं बताई थी, क्या बताई थी कि कोई भी स्टेटमेंट को अगर हम प्रूव करते हैं तो देखो यहाँ पे कोई भी स्टेटमेंट को अगर प्रूव करते हैं तो जो लास्ट स्टेप था वो क्या था मेरा, रेजोल्यूशन ग्राफ। अगर रेजोल्यूशन ग्राफ में नील आता है that means मैंने जो अज्यूम किया है वो क्या है मेरा, फॉल्स, ठीक है। फिर से बोल रही हूँ, अगर रेजोल्यूशन ग्राफ का आउटपुट नील आता है तो जो अज्यूम किया है, तो अज्यूम यहाँ पे क्या किया था, not hated, Marcus did not hate Caesar, ये अज्यूम किया था, वो क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। और जो मेरा स्टेटमेंट गिवन होगा है ना, वो क्या हो जाएगा, बेसिकली ट्रू हो जाएगा। एंड सिमिलरली अगर आउटपुट not नील है तो मैंने जो अज्यूम किया है वो क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो अजम्पशन, ये जो फॉल्स और ट्रू है ये किसके लिए है, अजम्पशन के लिए। तो बेसिकली इसका ये मतलब है कि अगर रेजोल्यूशन का ग्राफ का आउटपुट नील आता है, अगर आउटपुट नील आता है that means जो गिवन स्टेटमेंट मुझे प्रूफ करना है वो हमेशा क्या होगा, ट्रू। और अगर नील नहीं आता तो जो गिवन स्टेटमेंट है वो क्या हो जाएगा, फॉल्स, है ना। तो गिवन स्टेटमेंट क्या था आपका, गिवन स्टेटमेंट ये था, अगर नील आता है तो ये ट्रू हो जाएगा और अगर नील नहीं आता रेजोल्यूशन ग्राफ में तो ये क्या हो जाएगा आपका, फॉल्स। ये गिवन है और ये क्या है, अजम, अजम मैंने अज्यूम किया है नेगेशन कि Marcus did not hated the Caesar, ठीक है। अब इसको लेके अब यहाँ पे देखते हैं ना, यस, तो अब मेरे पास देखो टोटल एट यहाँ पे क्लॉजेस है, वन से लेके एट में, ठीक है। तो वन से लेके एट में क्लॉजेस है, तो देखो जो फिफ्थ वाला क्लॉज है उसमें क्या गिवन है आपका, हेटेड, ठीक है। तो अब ये, अब उसके अलावा और कहीं पे मुझे हेटेड नहीं दिख रहा है, एक ही हेटेड है और ये हेटेड में देखो नॉट भी नहीं है, तो ये दोनों कैंसिल हो सकता है। लेकिन यहाँ पे देखो हेटेड के जगह पे क्या लिखा है, एक्स वन, और यहाँ पे क्या है, सीजर। अब देखो हमेशा, अब यहाँ पे जो हेटेड है ये जो हेटेड है इसमें क्या लिखा है, मार्कुस, ये कॉमा होगा ना, और ये क्या है आपका सीजर। तो ये दोनों क्या है, कांस्टेंट है, और इसमें एक्स वन क्या है, वेरिएबल। तो एक्स वन की जगह पे हम क्या लिखेंगे, अब मार्कुस लिखेंगे। तो अब देखो यहाँ पे मैं कैसे लिखूंगी इसको। सो, सो सबसे पहले मैं फिफ्थ वाले स्टेटमेंट को उठा रही हूँ, ठीक है। तो फिफ्थ वाले स्टेटमेंट को अगर मैं यहाँ लिखूंगी तो अब देखो यहाँ पे सबसे पहला सब्सटीट्यूशन देखो क्या होगा, एक्स वन को आप किससे सब्सटीट्यूट करोगे, मार्कुस से। तभी आप दो प्रेडिकेट को कैंसिल कर तभी कर सकते हो जब उसके अंदर के जो डेटा है वो क्या रहेंगी, सेम रहेंगी आपके पास, ठीक है। तो अब यहाँ पे नॉट रोमन, ठीक है, एक्स वन लिखा है, लेकिन एक्स वन की जगह मैं किसको सब्सटीट्यूट कर रही हूँ, मार्कुस, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद लिखा है loyal to X one Caesar, और लॉयल एक्स वन के जगह फिर क्या लिखूंगी, मार्कुस, ठीक है, मार्कुस, ये मार ही लिख रही हूँ अभी, सीजर, ठीक है। नेक्स्ट और हेटेड एक्स वन सीजर, और हेटेड, सो हेटेड के जगह पे अब मैं यहाँ पे एक्स वन की जगह फिर क्या लिखूंगी, मार्कुस और सीजर, ठीक है। उसके बाद और क्या है आपका, ये तीन ही स्टेटमेंट है, ठीक है। तो ये एक ये हो गया, एंड मेरे, मेरे पास गिवन क्या है ये, तो इसको भी मैं यहाँ पे लिख देती हूँ हेटेड, हेटेड जगह नहीं है, ठीक है, ऐसे करके लिख रही हूँ, आप लोग एक ही लाइन में इसको लिखेंगे, मार्कुस सीजर नॉट के साथ, ठीक है। तो ये दोनों स्टेटमेंट को अब हमें क्या करना है, कंबाइन है, that is statement number five और स्टेटमेंट ये जो गिवन है, ये गिवन में मैंने जो अज्यूम किया है ये दोनों को। अब इससे क्या होगा, ये हेटेड और ये हेटेड कैंसिल हो जाएगा, अब बचेगा क्या मेरे पास, ये दोनों स्टेटमेंट, तो ये दोनों को मैं लिख लूँगी। तो ये दोनों को कंबाइन करने के बाद जो मुझे आउटपुट मिला, मैं यहाँ से करके लिख रही हूँ, तो रोमन मार्कुस की जगह ना अभी मैं मार लिख रही हूँ ताकि आप, आपको एग्जाम में पूरा लिखना है, ठीक है। और लॉयल मार और सीजर, सीजर का भी मैं सिर्फ सीजर लिख रही हूँ, ठीक है, इतना लिख रही हूँ, ये मेरे पास बचा है लॉयल, ठीक है। ये अब ये दोनों को मुझे, मेरे को ऑब्टेन करना है नील, तो अब मैं फिर देखूंगी रोमन और लॉयल कोई है क्या, तो अब देखो सेकंड स्टेप में ही जाती हूँ तो मुझे क्या मिल जाता है, रोमन मार्कुस, और यहाँ पे क्या लिखा है आपका, नॉट रोमन मार्कुस। तो यस, अब मैं क्या करूँगी इसको और सेकेंड वाला स्टेटमेंट, सेकेंड स्टेटमेंट में क्या है आपका, रोमन मार्कस, कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये दोनों सेम है, ठीक है। तो अब फिर से देखो ये वाला नॉट और ये, ये दोनों कैंसिल हो गया, तो अब इन दोनों को कैंसिल करने के बाद मुझे यहाँ पे क्या मिला, लॉयल, लॉयल क्या मिला, मार्कुस, और क्या मिला, सीजर, ठीक है। अब मैं देखूंगी नॉट लॉयल, नॉट लॉयल ढूंढना है, ठीक है। तो अब देखो थर्ड वाले में तो नहीं है, फोर्थ में भी नहीं है, फिफ्थ में है, बट यहाँ पे मेरे पास जो लॉयल है, ठीक है, ये लॉयल जो है ये नॉट, ये मतलब आपका नॉट वाला नहीं है, फिर ये भी जो लॉयल है ये नॉट के साथ नहीं है, ठीक है।
यस, ये सेवेंथ वाला, सेवेंथ में देखो जो लॉयल है वो नॉट के साथ है, तो इसको अब मैं क्या करूँगी, कम, अब मैं इसमें सेवेंथ वाले स्टेटमेंट को जोड़ूँगी। तो अब मैं किसको लिखूंगी, सेवेंथ वाले स्टेटमेंट को। अब सेवेंथ वाले स्टेटमेंट में लेकिन देखते हैं सेम है कि नहीं। देखो यहाँ पे लॉयल है, लेकिन लॉयल में क्या लिखा है, एक्स थ्री कॉमा क्या लिखा है आपका, वाई। तो अब इनमें सब्सटीट्यूशन होगा, तो सब्सटीट्यूशन होगा तो अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक्स थ्री की जगह क्या लिखेंगे, मार्कुस, और वाई की जगह क्या लिखेंगे, सीजर। तो उस वाले स्टेटमेंट में तो अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, सब्सटीट्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या क्या सब्सटीट्यूशन करा है, देखो एक्स थ्री की जगह पे अब आप क्या लिखोगे, मार्कुस, और वाई की जगह पे आप क्या लिखोगे, सीजर। तो अब इस वाले देखो इसमें, ठीक है, जहाँ जहाँ एक्स थ्री है वहाँ वहाँ क्या लिखोगे, मार्कुस, और जहाँ जहाँ वाई है वहाँ क्या लिखोगे, सीजर लिखोगे, ठीक है। तो इसमें टोटल चार अपने पास प्रेडिकेट है, तो चारों को अपन लिखते जाएंगे इसको, ठीक है। तो सबसे पहले not people x three, तो अब मैं यहाँ पे इसको लिख रही हूँ, आ, ये not people X three, X three के तो जगह क्या लिखना है, मार्कुस, तो मैं मार ही बस लिख रही हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या गिवन है आपका, और not ruler Y, तो not ruler Y की जगह देखो क्या लिखना है हमको, सीजर, सीजर, ठीक है। उसके बाद गिवन है आपका try to assassin X three Y, so not try to assassin X three, X three क्या हो जाएगा, मार, और वाई क्या हो जाएगा, सीजर, ठीक है। ट्राई टू असैसिन और है, और not loyal X three Y, और not loyal X three, X three क्या है, मार और सीजर, ये लिख लिया, ठीक है। तो अब ये दोनों को अब हम क्या करेंगे, कंबाइन करेंगे। तो इसमें से ये वाला लॉयल और ये लॉयल क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। दोनों लॉयल कट जाएगा। तो अब बचा क्या क्या, ये तीन बचे रहेंगे। तो क्या बचा है अब मेरे पास, यहाँ पे देखो मेरे पास बचा रहेगा यहाँ पे not people Marcus, ठीक है, और not ruler scissor, ठीक है, not try to assassin Marcus Caesar, ये बचा। अब तीनों को कैंसिल करना है। अब सबसे पहले देखते, ऊपर से ही देखते जाते हैं, ठीक है। अब हम देखो इसमें से सबसे पहले जो सिंगल जिसमें कोई नया नहीं मिलेगा उसको दे, तो देखो यहाँ पे ये फोर्थ वाला जो है रूलर सीजर मिलेगा, और यहाँ पे क्या है, रूलर सीजर, ठीक है। तो दोनों सेम सेम है, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे एक रूलर सीजर मेरे पास सेकेंड वाला है, ठीक है। तो दोनों को कैंसिल करूँगी। तो अब फिर मेरे पास अब कितने बचे रहेंगे, दो ही बचे रहेंगे। तो क्या दो बचा रहेगा, not people Marcus और not ruler, ruler तो कैंसिल हो गया, try to assassinate, try To assassinate try to assassinate Marcus Caesar ठीक है, अब फिर से देखते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे ट्राई टू असैसिन भी एक मेरे पास है तो ये दोनों को कैंसिल देखो ये पॉजिटिव वाला है, ये ये try to assassinate Marcus Caesar ये पॉजिटिव वाला है और ये नॉट के साथ है मतलब है ना ट्रू है, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा तो फिर ट्राई टू असैसिन कौन सा वाला हम लोग ले रहे हैं? एट्थ वाला ले रहे हैं, ठीक है, मार्कुस सीजर, ठीक है, और इसको इसको कंबाइन करेंगे तो बस बचेगा नॉट पीपल मार्कस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, अब मेरे को पीपल देखना है कहीं पे, तो पीपल देखो एक यहाँ पर है, ठीक है, और कोई पीपल है क्या? यस, ये एक और पीपल है, ठीक है, तो दो जगह पीपल है। अब यहाँ पे मेरे पास क्या है, नॉट पीपल है, ठीक है। सो नॉट पीपल जो है यहाँ पे इसको क्या करना पड़ेगा, मेरे को कैंसिल करना पड़ेगा, तो मैं थर्ड वाला लूँगी, ठीक है, थर्ड वाला लूँगी। तो यहाँ पे देखो थर्ड वाले में पीपल के जगह एक्स है, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है आपका मार्कस, तो यहाँ पे तो मार्कस लिखूंगी, इम्प्लाइंग that यहाँ पे आपने ये एक्स की जगह क्या लिया है आपने, मार्कस, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दो स्टेटमेंट है, लेकिन एक है आपका पीपल एक्स और एक क्या है आपका मैन एक्स, ठीक है, एक है आपका मैन एक्स, ठीक है। तो अब यहाँ पे और एक है मैन मार्कस, ठीक है, ये ऐसा करके लिख दिया मैंने। अब ये पीपल पीपल कैंसिल हो गया, अब लास्ट में सिर्फ बचा आपके पास मैन मार्कस, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं जो फर्स्ट स्टेटमेंट है मार्कुस इज अ मैन करके, मेरे पास एक गिवन यहाँ पे स्टेटमेंट मार्कुस इज अ मैन, ठीक है। तो ये मैन जो था यहाँ पे नॉट के साथ था, ये नॉट था, तो ये फर्स्ट के साथ अब कैंसिल हो जाएगा। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या था मेरा, मार्कुस मैन, ये दोनों कैंसिल होकर आउटपुट फाइनली मुझे क्या मिला, नील, ठीक है। सो इसका आउटपुट मुझे क्या मिला यहाँ पे, नील। सो हेंस प्रूव्ड कि मेरा जो गिवन स्टेटमेंट है वो क्या है आपका, ट्रू। तो गिवन स्टेटमेंट क्या है मेरा, मार्कुस हेटेड सीजर, ये क्या हो गया मेरा, ट्रू, क्योंकि ये आपका यहाँ पे प्रूफ हो गया, ठीक है। सो इस तरीके से रेजोल्यूशन में आप क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। और आपको ये रेजोल्यूशन ग्राफ बनाना है और ग्राफ के आउटपुट में अगर नील आता है that means आपका जो गिवन स्टेटमेंट है वो क्या है आपका, ट्रू। और अगर ग्राफ, ग्राफ में नील नहीं आता है तो आपका जो गिवन स्टेटमेंट है वो क्या हो जाएगा आपका, फॉल्स, ठीक है। सो स्टॉप करते हैं यहाँ पे।